Kotak Mahindra Bank zero balance saving account घर बैठे ऑनलाइन ओपन कैसे किया जाता है, आज की इस video में आप जानने वाले हैं। Kotak Mahindra Bank zero balance saving account open करने के बाद KYC करने के लिए बैंक जाने की ज़रूरत नहीं पड़ता है। आप घर बैठे video KYC के ज़रिए आप KYC को कंप्लीट कर सकते हैं। Kotak Mahindra Bank zero balance saving account open करने पे आपको बैंक की तरफ से कोई भी चार्ज नहीं लगाया जाता है, क्योंकि यह एक जीरो बैलेंस सेविंग अकाउंट है। अगर आप खाते में जीरो बैलेंस भी रखते हैं तो बैंक की तरफ से कोई भी आपको चार्ज नहीं लगाया जाएगा। और इस अकाउंट को ओपन करने के लिए आपके पास आधार कार्ड और पैन कार्ड होना चाहिए। जैसे ही Kotak Mahindra Bank zero balance saving account आप ओपन कर लेते हैं, तुरंत ही आप मोबाइल बैंकिंग और नेट बैंकिंग का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके साथ ही साथ आपको एटीएम कार्ड यानी कि debit card, virtual debit card आपको मिल जाता है कि जिनसे आप फ़ोन पे, गूगल पे, पेटीएम भी इस्तेमाल कर सकते हैं वर्चुअल डेबिट कार्ड के जरिए। तो कोटक महिंद्रा में सेविंग अकाउंट खोलने के लिए जीरो बैलेंस पे तो video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, वहां से क्लिक करके आप इस पेज पे आ सकते हैं। तो आप यहां पे देख सकते हैं open online zero balance saving account in five minutes. इसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं आप अपना यहाँ पे फुल नाम इंटर करेंगे। इसके बाद यहाँ पे मोबाइल नंबर इंटर करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आप एक ईमेल आईडी इंटर कर देंगे और इस दोनों बॉक्स को आप यहाँ पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद ओपन now पे क्लिक कर देंगे। आधार कार्ड में जो आपका नाम है वही यहाँ पे आपको पूरा नाम देना है। जो भी आप मोबाइल नंबर दिए हैं उसी मोबाइल नंबर पे आपका ओटीपी आ जाएगा। ओटीपी यहाँ पे देने के बाद नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद Kotak Mahindra Bank में सेविंग अकाउंट खोलने के लिए आपका आधार कार्ड का जरूरी पड़ेगा। उसके बाद ओरिजिनल पैन कार्ड का जरूरी पड़ेगा। स्मार्टफोन आपके पास सही है। उसके बाद एक सादा पेपर पे आपको सिग्नेचर करना है। उसके बाद यहाँ पे इंटरनेट का आपका कनेक्शन आपके पास सही है। इसके बाद नीचे में प्रोसीड का एक ऑप्शन है, तो यहाँ पे आप क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पे आपको पूछा जाता है आधार कार्ड की मदद से आप खाता खोलना चाहते हैं, वो भी Kotak 811 अकाउंट, तो इसके लिए आप यस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। ऐसा करने के बाद यहाँ पे जो पैन नंबर है यहाँ पे आप इंटर करेंगे। इसके बाद जो आपके पास आधार कार्ड है उसका नंबर यहाँ पे आप इंटर करेंगे। इसके बाद यहाँ पे आप नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर देंगे। यहाँ पे टर्म एंड कंडीशन एक बार यहाँ पे पढ़ लेंगे। पढ़ने के बाद यहाँ पे कंटिन्यू वाले बटन पे आपको क्लिक कर देना है। तो जो आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर रजिस्टर है उसी मोबाइल नंबर पे आपका ओटीपी आएगा। ओटीपी यहाँ पे इंटर करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद जो आपके आधार कार्ड में एड्रेस है वो यहाँ पे आपका आ जाएगा। इसके बाद यहाँ पे कंटिन्यू वाले बटन पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद यहाँ पे आपको पर्सनल डिटेल यहाँ पे इंटर करना है, जैसे ऑक्यूपेशन, तो यहाँ पे आप क्लिक कर देंगे। तो अगर आप स्टूडेंट हैं तो स्टूडेंट पे क्लिक करेंगे। अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड है तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे। तो चलिए हम स्टूडेंट हैं तो यहाँ पे क्लिक कर देते हैं। इसके बाद एनुअल इनकम आप लेस देन टू लैक्स आप यहाँ पे दे सकते हैं। यहाँ पे मैरिड स्टेटस है, अगर आपका विवाह हो चुका है तो यहाँ पे मैरिड पे क्लिक करेंगे।
अगर विवाह नहीं हुआ तो सिंगल पे आप क्लिक करेंगे। आपका फादर का नाम यहाँ पे इंटर करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको मदर का नाम इंटर करना है। इसके बाद यहाँ पे मेल फीमेल आ जाएगा। उसके बाद डेट ऑफ बर्थ भी आ जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको पूछा जाता है नॉमिनी डिटेल्स आपको इंटर करना है, तो यस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देते हैं। तो जो भी आप नॉमिनी नेम रखना चाहते हैं तो यहाँ पे रख सकते हैं। नॉमिनी नेम होता क्या है, जैसे कि ये आप अपने नाम पे खाता खोल रहे हैं तो अगर आप कहीं गुजर जाते हैं तो आपका जो माता पिता है उसके नाम पे सारा कुछ ये बेनिफिट मिल जाएगा। तो उनका यहाँ पे नॉमिनी नेम यहाँ पे इंटर कर देना है। इसके बाद यहाँ पे रिलेशनशिप सेलेक्ट करना है। अगर आपका फादर है तो फादर पे क्लिक करेंगे। अगर आप मदर का नॉमिनी नेम दे रहे हैं तो मदर पे आप क्लिक कर देंगे। और जिस भी व्यक्ति का आप यहाँ पे नॉमिनी नेम दे रहे हैं उसका यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ भी आपको इंटर कर देना है। अगर आपका एड्रेस उनका एड्रेस सेम है तो यहाँ पे आप क्लिक कर देंगे। इसके बाद यहाँ पे कंटिन्यू वाले बटन पे क्लिक कर देंगे। ऐसा करने के बाद यहाँ पे टर्म एंड कंडीशन वाले बॉक्स पे क्लिक कर देंगे और कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद जो भी डिटेल यहाँ पे इंटर किए हैं वो यहाँ पे आपका दिखाया जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको कंटिन्यू वाले बटन पे क्लिक कर देना है। बाद वर्चुअल पेमेंट एड्रेस भी आपको यहाँ पे मिल जाएगा। इस वाले बॉक्स पे आपको क्लिक करना पड़ेगा। यूपीआई का भी सुविधा यहाँ पे मिल जाएगा। इसके बाद यहाँ पे Kotak Mahindra Bank का यहाँ पे वर्चुअल डेबिट कार्ड यहाँ पे आपको मिल जाएगा। इस बॉक्स पे आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको नीचे में एक बटन है कंटिन्यू का, तो यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे आएगा टर्म एंड कंडीशन, तो इस पेज को आप ऊपर कर देंगे और ऊपर करने के बाद यहाँ पे आपको बॉक्स दिख रहा है, इस पे आपको क्लिक कर देना है। तीनों पे क्लिक करने के बाद एक्सेप्ट वाले बटन पे आपको क्लिक कर देना है। ऐसा करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं ऐड कम्युनिकेशन एड्रेस, जैसे हाउस नंबर आपका हो गया, जैसे लोकेलिटी सेक्टर नेम हो गया, बाद आपका पिन कोड हो गया, बाद आई कन्फर्म द फॉलोइंग वाले बॉक्स पे आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे कंटिन्यू वाले बटन पे आपको क्लिक कर देना है। आपके साथ ऐसा प्रॉब्लम फेस करना पड़ रहा है, इस तरह का प्रॉब्लम आता है, तो आप क्या करेंगे, यहाँ पे इसका कहने का यह मतलब है आप जो है अकाउंट ओपन कर रहे हैं वहाँ का कम्युनिकेशन एड्रेस दीजिए जहाँ पे कोटक महिंद्रा का बैंक है या ब्रांच है। देखिए आपका डिस्ट्रिक्ट में अगर Kotak Mahindra Bank नहीं है तो ये आपका एरर आएगा क्योंकि आपने वहाँ का पिन कोड नंबर दिया है। आप क्या करेंगे, जहाँ पे कोटक का बैंक है वहाँ का आपको पिन कोड यहाँ पे इंटर करना पड़ेगा। जैसे कि आपका डिस्ट्रिक्ट में नहीं है, आपका शहर में नहीं है, तो दूसरे शहर का आप जो है पिन कोड यहाँ पे इंटर कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे हम क्लिक कर देते हैं। तो यहाँ पे रिक्वेस्ट आ चुका है video KYC का, साथ ही साथ video KYC हो जाएगा। यहाँ पे video KYC करने के लिए कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। अलाउ वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देते हैं। अगर ये आपके साथ प्रॉब्लम आ रहा है तो अलाउ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे परमिशन आपका नहीं लिया जा रहा है। आपके साथ इस तरह का प्रॉब्लम आ रहा है लोकेशन एरर, तो आपको घबराना नहीं है। यहाँ पे देख सकते हैं थ्री डॉट है, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। और क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं एक ऑप्शन आपको मिलेगा सेटिंग का, तो सेटिंग वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। और इस पेज को थोड़ा सा ऊपर करना है तो एक ऑप्शन मिलेगा आपको साइट सेटिंग का, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं साइट सेटिंग का ऑप्शन है, तो यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे लोकेशन वाले ऑप्शन पे आएंगे, तो चलिए हम यहाँ पे लोकेशन पे क्लिक कर देते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं W W dot डॉट कॉम। तो यहाँ पे ये जो है साइट ब्लॉक है, तो इसको जो है अलाउ कर देना है। ब्लॉक है तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे आपको अलाउ पर क्लिक कर देना है। ये जो है देखिए अलाउ हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको बैक आ जाना है और बैक आने के बाद ये आपका सही हो जाएगा। ओके वाले बटन पे क्लिक करेंगे, फिर से कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे ओरिजिनल पैन कार्ड का आपको फ़ोटो खींच के अपलोड कर देना है। अपलोड करने के लिए क्लिक फ़ोटो पे आप क्लिक करेंगे तो जो भी आप फ़ोटो पैन कार्ड का खींच रहे हैं, पैन कार्ड का नंबर स्पष्ट रूप से दिखाई देना चाहिए। खींचने के बाद यहाँ पे अपलोड कर लेंगे। अपलोड करने के बाद यहाँ पे आपको एक सेल्फी अपलोड करना है। तो चलिए यहाँ पे क्लिक फ़ोटो पे क्लिक करके यहाँ पे हम सेल्फी अपलोड कर लेते हैं। सेल्फी खींचने के बाद यहाँ पे अपलोड वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो ये मेरा सेल्फी भी अपलोड हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको वाइट पेपर पे आपको सिग्नेचर करना है, उसका फ़ोटो खींच के यहाँ पे अपलोड करना है। वाइट पेपर पे आपको सिग्नेचर करके यहाँ पे फ़ोटो खींच के अपलोड कर देना है। इसके बाद यहाँ पे कुछ सेकंड आप वेट करेंगे तो आपका वीडियो KYC जो है शुरू हो जाएगा एजेंट के साथ। तो यहाँ पे देख सकते हैं कुछ सेकंड आपको लग सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे एक ऑप्शन आएगा अलाउ करने का, जो कि वीडियो KYC, तो अलाउ वाले बटन पे आप क्लिक कर देंगे।
अगर वीडियो KYC करते दौरान इस तरह का प्रॉब्लम आपको फेस करना पड़ रहा है तो आपको घबराना नहीं है। कैमरा एंड माइक्रोफोन का आपको परमिशन दे देना है। परमिशन आपको कैसे देना है वो चीज़ आप सीख लीजिए। सबसे पहले क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है और थ्री डॉट पे आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद आप जाएंगे सेटिंग पे। सेटिंग में आने के बाद नीचे में एक ऑप्शन मिलेगा साइट सेटिंग का, तो यहाँ पे आप क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद कैमरा वाले ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो देख रहे हैं ब्लॉकेड अलाउ, तो यहाँ पे आपको ब्लॉक वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो चलिए यहाँ पे ब्लॉक वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं इस साइड का परमिशन जो है ब्लॉक है video K Y C dot Kotak dot com का, तो इस पर आपको क्लिक कर देना और यहाँ पे देखिए ब्लॉक है, अलाउ कर देना है। ये देखिए अलाउ हो जाएगा। अगर W W dot Kotak dot com का भी अगर ब्लॉक है तो इसको अलाउ कर दीजिएगा। इसके बाद आएंगे फिर से माइक्रोफोन पे क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद ब्लॉकेड पे आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं video K Y C dot Kotak dot com, तो यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है, इसको भी अलाउ कर देना है। तो यहाँ पे आपको video K Y C dot Kotak dot com को ही अलाउ कर देना है। अलाउ करने के बाद अगर कोटक डॉट कॉम का भी वेबसाइट यहाँ पे दिखता है तो उसे भी आप अलाउ कर देंगे। इसके बाद यह प्रॉब्लम आपका सॉल्व हो जाएगा।
नीचे में भी है click here to start your video KYC, इस पर भी आप यहाँ पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपका वीडियो KYC शुरू हो जाएगा। आपका आधार में जो मोबाइल नंबर लिंक है वो आपको पूछेगा हिंदी या इंग्लिश में, उसके बाद ओरिजिनल पैन कार्ड का फ़ोटो जो है खींचा जाएगा। उसके बाद एक आपका लाइव तस्वीर लिया जाएगा। उसके बाद डेट ऑफ बर्थ आपका पूछ के video KYC कंप्लीट कर दिया जाएगा। Video KYC कंप्लीट होने के बाद आठ घंटे के अंदर आपका account number, IFSC code, CRN number आपके E-mail पे, कॉन्टैक्ट मोबाइल नंबर पे भेज दिया जाएगा। अब आपको एटीएम कार्ड कैसे मिलेगा? आपको जो है प्ले स्टोर में आना है, यहाँ पे Kotak Mahindra Bank आपको सर्च कर देना। ये ऑफिशियल एप्लीकेशन है Kotak Mahindra Bank का। तो इस पर जब आप रजिस्ट्रेशन कर लेंगे अपना पर्सनल डिटेल इंटर करके, उसके बाद यहाँ पे आपको वर्चुअल डेबिट कार्ड मिल जाएगा, जिनसे आप फ़ोनपे, गूगल पे, पेटीएम भी इस्तेमाल कर सकते हैं। हालांकि मैं आपको इस पे video बनाने वाला हूं कि कैसे Kotak Mahindra Bank पे रजिस्ट्रेशन करना है, कैसे वर्चुअल डेबिट कार्ड को देखना है। उस video को अगर आप देखना चाहते हैं तो video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेक जरूर कर दीजिएगा, वहां पे हम उस video का लिंक दे देंगे, ताकि आप देख सकते हैं Kotak Mahindra Bank के एप्लीकेशन में कैसे रजिस्ट्रेशन करना है और कैसे वर्चुअल डेबिट कार्ड आपको मिलेगा। तो इस तरह से Kotak Mahindra Bank में जीरो बैलेंस सेविंग अकाउंट आप ओपन कर सकते हैं।